नमस्कार, आप देख रहे हैं ABC news, मैं हूं आपके साथ सौम्या मिश्रा। तो देखिए, पहले चरण का रण जो है वो कल समाप्त हुआ और अब तैयारी दूसरे चरण की, जहां पर मतदान प्रतिशत उत्तर प्रदेश में बहुत खास नहीं रहा। जहां कल 8 सीटों पर चुनाव का मतदान था, उत्तर प्रदेश की 8 सीटों पर, जहां 21 राज्यों के 102 लोकसभा सीटों पर कल मतदान हुआ, लेकिन सबसे ज्यादा मतदान पश्चिम बंगाल में देखा गया और उत्तर प्रदेश में मतदान बेहद कम रहा, 57 दशमलव कुछ प्रतिशत तक मतदान रहा और लाख प्रयासों के बावजूद मतदान का प्रतिशत कम रहा, यानी कि 60% तक के आसपास जो मतदान रहा वो बहुत उत्साह भर देने वाला मतदान नहीं रहा। कई बार प्रयास किए गए लोगों से घरों को से निकालने के लिए, देखिए इतनी व्यवस्थाएं कर दी गई थी, जहां पर ये भी व्यवस्था की गई थी कि चाहे वो दिव्यांगजन हो, चाहे वो असहाय हो, चाहे वो बुजुर्ग हो, उनको पिक एंड ड्रॉप सर्विस की व्यवस्था भी की गई थी। लेकिन उसके बाद भी लोगों ने इसे अपने छुट्टी के दिन के तौर पर देखा और मतदान कम हुआ पूरे UP में। लेकिन अभी भी बचे हुए 6 चरण बाकी हैं, उसमें उम्मीद लगाई जा रही है कि उत्तर प्रदेश में मतदान का प्रतिशत बढ़ेगा। आज इसी को लेकर हम अपने अलग अलग संवाददाताओं से चर्चा करेंगे, उनके जिलों में क्या कुछ तैयारियां हैं, किस तरीके की कोशिशें की जा रही हैं मतदान प्रतिशत को बढ़ाने के लिए, उसको भी जानेंगे और दूसरे चरण को लेकर के क्या तैयारियां हैं इसको भी परखेंगे। हमारे साथ आपको बता दें कि महेंद्र गौतम जालौन से जुड़ चुके हैं, विजय तिवारी देवरिया से हैं, हेमंत झांसी से हैं और संजय मिश्रा गोंडा से हैं। जालौन से शुरुआत कर लेते हैं। महेंद्र गौतम, देखिए अभी हम सबने देखा कि पहले चरण का चुनाव हुआ और अब दूसरे चरण की तैयारियां की जा रही हैं और फिर से एक बार इस बार की जो डेट्स पड़ रही हैं चुनाव की वो ऐसी हैं जिसे हम वीकेंड कह सकते हैं कि या तो पहले संडे है या तो सैटरडे के बीच फ्राइडे पड़ रहा है सैटरडे, यानी कि एक वीकेंड वाला माहौल है जिसकी वजह से लोग इसे अपने छुट्टी के तौर पर देख रहे हैं, अपने घर में ताला डाल करके छुट्टियों के लिए निकल रहे हैं। प्रशासन किस तरीके की तैयारियां कर रहा है, कोशिशें कर रहा है मतदान प्रतिशत को बेहतर बनाने के लिए आपके जिले में?
जी सौम्या जी, मैं आपको बता दूं कि जालौन जिले में प्रशासन हर वक्त लगा हुआ है। चुनाव की तैयारियों में मिलिट्री फोर्स भी आया है।
जी।
जिन गांवों में संवेदनशील जो बूथ हैं उनका निरीक्षण किया जा रहा है। उनके यहाँ पहुंचकर लोगों को अपील भी की जा रही है कि शांतिपूर्ण तरीके से चुनाव में अपना मत करें। अगर चुनाव में मत शांतिपूर्ण तरीके से नहीं करेंगे तो उनके ऊपर तत्काल कार्रवाई की जाएगी। अब की बार चुनाव में एक चीज तो देखने को मिली है कि पहले से ही प्रशासन हर वक्त एमपी बॉर्डर, से जुड़ा हुआ है, एमपी बॉर्डर पे भी चेकिंग करता दिखाई दे रहा है और जगह जगह पुलिस तैनात कर दी गई है और पुलिस के द्वारा जगह जगह चेकिंग की जा रही है। और बात कर लेते हैं छुट्टियों की, ये सबसे अच्छा ऑफर है जो चुनाव के प्रत्याशियों के लिए कि छुट्टी में जो वोट करेगा, छुट्टी होगी तो वोटिंग जरूर बढ़ेगी और इसमें लोग बढ़ चढ़कर वोट का हिस्सा भी बनेंगे। ये छुट्टियों का जो सिलसिला है, छुट्टियों में जो डेटें आई हैं वो बहुत ही लकी हो सकती हैं प्रत्याशियों के लिए। जी सौम्या जी।
बिल्कुल, देखिए कई बार ऐसा प्रयास भी होता है, अलग अलग तरकीबें भी निकाली जाती हैं, खुद बड़े बड़े अधिकारी सड़कों पर नजर आते हैं, लोगों को जागरूक करते हैं, कैंप लगाए जाते हैं या कोई ड्रिल की जाती है जिसके तहत वो सिखा सके, मतदान का जो इम्पोर्टेंस है उसको बता सके। स्कूल इस तरह की कोई गतिविधि आपके जिले में?
जी सौम्या जी, जालौन में फिलहाल छात्र हैं, छात्र और छात्राएं बार बार जागरूक करती दिखाई दे रही हैं, सड़कों पर रैली निकालती दिखाई दे रही हैं, फ्लैग मार्च पुलिस करती दिखाई दे रही है। अन्य संस्थान भी हैं जो मत के लिए अपील कर रहे हैं और लोगों को बता रहे हैं कि अब की बार 100% मतदान हो लोकसभा चुनाव में, क्योंकि सरकार अगर बनेगी, जिसकी भी बनेगी सरकार, उसके लिए बहुत सारी उम्मीदें लोग लगा बैठे हुए हैं और जनता बहुत सारी है जो उम्मीदें लगा बैठी हुई है। इसलिए मतदान अब की बार 100% आगे बढ़कर होगा और मतदान करने जरूर पहुंचेगा हर व्यक्ति, क्योंकि इतनी ज्यादा प्रशासन के द्वारा तैयारियां कर दी गई हैं और प्रशासन के द्वारा संवेदनशील जो बूथ हैं उन पर भी निरीक्षण बार बार किया जा रहा है और उन पर सुरक्षा बल भी तैनात किया जा रहा है। घटनाएं किसी प्रकार की ना हो सके इसलिए प्रशासन को पहले से ही तैयारियां करना शुरू कर दिया है और पहला चरण हो चुका है, जो आप देख सकते हैं कि प्रशासन के द्वारा कितनी अच्छी उत्तम व्यवस्थाएं की गई थी, लेकिन अब ये देखना है कि दूसरे चरण में क्या होता है इस चुनावी महासंग्राम में। जी सौम्या जी।
बिल्कुल। विजय, आपसे जानना चाहूंगी, आपके यहाँ भी चुनावी माहौल तेज होगा, जनता के बीच में प्रतिनिधि पहुंच रहे होंगे जनता का वोट मांगने के लिए, उनका आशीर्वाद लेने के लिए। प्रशासनिक तैयारियां क्या चल रही हैं मतदान के प्रतिशत को बढ़ाने के लिए, क्योंकि देख सकते हैं कि तापमान दिन प्रतिदिन तेजी से बढ़ रहा है, जिसकी वजह से लोग अवॉइड कर रहे हैं दोपहर में अपने घरों से निकलने के लिए। इसकी वजह से मतदान प्रतिशत पहले चरण में कम रहा, इसकी निराशा भी है। वहीं अगर हम बात करें पश्चिम बंगाल की तो 80% तक मतदान हुआ, बहुत बड़ी बात है, लोग जागरूक हैं। कह सकते हैं कि UP देखिए सबसे बड़ा राज्य है, अगर यहाँ पर मतदान प्रतिशत अच्छा नहीं होगा तो एक बहुत गलत मैसेज जाएगा। इसके लिए आपके जिले में किस तरीके की तैयारियां?
जी, बता दें कि देवरिया में 2019 का जो लोकसभा चुनाव हुआ था उसमें 57% मतदान हुए थे। उसको देख करके देवरिया जनपद में लगातार स्कूल से और स्कूली बच्चों से रैली निकलवाई जा रही है, लगातार हर जगह कैंपेन कराया जा रहा है, परंतु फिर भी उसका बहुत ज्यादा असर नहीं दिख रहा है। वहीं चुनाव अधिकारी जो हैं एडीएम प्रशासन गौरव श्रीवास्तव, उनसे आज वार्ता करके जानकारी लिया गया तो उन्होंने बताया कि कुछ जो युवा मतदान सूची से बाहर थे उनको भी जोड़ा जा रहा है और जोड़ा गया है, जो कि मतदान प्रतिशत बढ़ाने का प्रयास किया जा रहा है। परंतु ये जो कड़क लू है और वहीं देवरिया का 7वें चरण में मतदान होना है, परंतु उसको देख करके ये नहीं लगता है कि कुछ इसका खास प्रभाव पड़ेगा।
जी।
वही प्रत्याशी जो है देवरिया का सबसे लेट प्रत्याशी भाजपा ने उतारा है शशांक मणि को, जो कि शशांक चाहे वो NDA हो चाहे इंडिया गठबंधन हो, सभी प्रत्याशी ग्रामीण इलाकों में जाकर के जनसंपर्क कर रहे हैं और लोगों से मिल रहे हैं। वही अधिकारी जनता से अपील कर रही है, वोट देने के लिए कर रही है। डीएम का ये अपील संदेश है कि पहले मतदान फिर जलपान। तो इसको देखा जाए कि कितना प्रभाव जिले में पड़ता है, कितना वोट बढ़ता है, अभी कुछ अनुमान नहीं लग पा रहा है।
बिल्कुल। हेमंत, झांसी की स्थितियों के बारे में जानना चाहूंगी कि किस तरीके से तैयारियां की जा रही हैं, क्योंकि हम देख रहे हैं कि अलग अलग जिलों में चाहे वो शिक्षक हों, सरकारी शिक्षक हों, वो सड़कों पर हैं, हाथों में पैम्पलेट लेकर के लोगों के घरों में पहुंच रहे हैं, मतदान के लिए जागरूक कर रहे हैं और जो पहली बार मतदान कर रहे हैं उनको भी काफी ये बता रहे हैं कि मतदान की कितनी महत्वता है, इसे छुट्टी की तरह ना समझे, इसे अपना ये एक ऐसा अधिकार है जिसको अगर आप करते हैं तो देश की तस्वीर भी बदली जा सकती है। एक अच्छी सरकार अगर देश में आती है तो तस्वीर देश की बदलेगी, इसलिए मतदान करना बेहद जरूरी है। इस बात की जानकारी लोगों तक कैसे पहुंचाई जा रही है, क्या कुछ तैयारियां चल रही हैं?
जी सौम्या, बात चिंता की जरूर है कि विश्व के सबसे बड़े लोकतंत्र में अगर वोट प्रतिशत कम होता है तो कहीं ना कहीं ये लोकतंत्र के लिए खतरा होता है। लेकिन अगर हम बात कर लें कि अगर हम 2019 की बात कर लें तो चुनाव इसी समय हुए थे और झांसी के जागरूक मतदाताओं ने लगभग 67% मतदाताओं ने यहाँ वोट किया था। ये बहुत अच्छी बात थी। यहाँ पर उस समय भी प्रचंड गर्मी पड़ रही थी, चूंकि बुंदेलखंड में यहाँ पर हमारे यहाँ पांचवें चरण में चुनाव है, 20 मई को चुनाव होने हैं। गर्मी अपने प्रचंड रूप में रहती है, लेकिन झांसी के जो मतदाता हैं वो पूरा प्रयास करते हैं कि घरों से निकले और वोट दें।
बिल्कुल।
बात अगर हम इसके साथ इसकी भी कर ले कि जो फ्लैग मार्च प्रशासन द्वारा किया जा रहा है कि निर्भीक होकर आप अपने वोट का इस्तेमाल कीजिए, ये भी एक बहुत अच्छी पहल है। झांसी प्रशासन एक बहुत अच्छी पहल ये भी साथ में करता जा रहा है कि कभी भी हम पुलिस फाइट लेने जाते हैं तो झांसी के जो एसएसपी है या जो भी अधिकारी है तो वोट देने की अपील उसके साथ में अब करने लगे। वो चाहते हैं कि वोट का प्रतिशत बढ़े और लोकतंत्र जो है वो मजबूत हो। साथ ही साथ चुनाव आयोग ने भी इतनी व्यवस्थाएं यहाँ पर कर दी है, जहां पर पोलिंग स्टेशन बनाए गए हैं कि वहां पर टॉयलेट से लेके शेड डाले गए हैं, पिक एंड ड्रॉप की व्यवस्थाएं की गई हैं, पानी की व्यवस्था की गई है कि जो वोटर है वो आराम से आए और वोट करे। समाज सेवी संस्थाएं भी यहाँ पर अपने काम में लगी हुई हैं, जागरूकता के अभियान में लगी हुई हैं, जगह जगह रैलियां निकाली जा रही हैं, हमारे यहाँ नुक्कड़ सभाएं हो रही हैं, नुक्कड़ नाटक हो रहे हैं कि सारे काम छोड़ दो और सबसे पहले वोट दो। तो जहां तक उम्मीद की जा रही है कि झांसी जनपद के जो जागरूक मतदाता रहे हैं, जिन्होंने पिछली बार भी बढ़ चढ़ कर चुनाव में हिस्सा लिया था और 70% हमारे यहाँ झांसी का लिटरेसी रेट है, तो उस हिसाब से इस बार भी मुझे ऐसा प्रतीत नहीं हो रहा है कि कहीं से भी झांसी जनपद में चुनाव का जो परसेंटेज है वो कम होने जा रहा है। प्रशासन अपनी पूरी तैयारी कर रहा है, समाज सेवी संस्थाएं भी तैयार।
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, राजनीतिक दल भी लगातार अपनी तैयारियां करते हैं मतदान को बढ़ावा देने के लिए, क्योंकि अगर मतदान बेहतर होगा तो किसी न किसी को तो फायदा जरूर होगा। लेकिन इसीलिए हमेशा से ये कोशिश की जाती है कि मतदान को बढ़ावा दिया जाए। पार्टियां किस तरीके की अपील कर रही हैं जनता से? देखिए, हमारे प्रधानमंत्री हर मंच से सबसे पहली बात यही कहते हैं कि सबसे पहले मतदान, उसके बाद जलपान। आपके यहाँ राजनीतिक दलों की क्या कुछ तैयारी है मतदान को लेकर? साथ ही साथ जानना चाहूंगी अगर आपके पास आंकड़े उपलब्ध हो तो इस बार झांसी में कितने नए मतदाता हैं?
जी, मैं आपको बता दूं कि झांसी जनपद में इस बार लगभग 18 लाख जो है वोटर्स अपने वोटों का इस्तेमाल करेंगे। बात हम राजनीति की कर लें तो मैं आपको बता दूं कि यहाँ जितने भी राजनेता हैं काफी सजग हैं, वो किसी भी पार्टी के हों, और ये बात वो पहले कर रहे हैं, जो क्षेत्रीय विधायक हो, जनप्रतिनिधि हो, विपक्षी दल हो या किसी भी राजनीतिक दल के हो, तो वो वोट डालने की अपील लगातार कर रहे हैं, अपने माध्यम से कर रहे हैं, टेलीफोनिक व्यवस्था के थ्रू कर रहे हैं, लोगों के माध्यम से कर रहे हैं और लोगों से बार बार ये अपील कर रहे हैं कि आप अपने वोट का अधिकार जो है वो लोकतंत्र को मजबूत करने के लिए आप वोट अवश्य दें।
जी।
और जिस हिसाब से राजनीतिक दलों की यहाँ तैयारियां हैं, लोगों से अपील है और जहां तक उनकी पहुंच है वो सार्थक होती हुई कहीं ना कहीं दिखाई दे रही है। हम देख रहे हैं कि यहाँ के जितने भी दलों के नेता हैं वो रोडों पे लोगों से अपील कर रहे हैं और बराबर ये चीज जो है वो आने वाले 20 मई को ये तय हो जाएगी कि इन लोगों की मेहनत जो है वो कितनी सार्थक होने जा रही है। जी सौम्या।
बिल्कुल। देखिए, हमारे साथ हमारे संवाददाता गोंडा से संजय मिश्रा भी जुड़े हुए हैं। संजय, आपसे जानना चाहूंगी कि बूथ पर किस तरीके के इंतजाम किए जा रहे हैं। हालांकि पांचवें चरण पर गोंडा में चुनाव है, लेकिन तैयारियां जोरों से हैं क्योंकि पांचवा चरण बेहद महत्वपूर्ण है। राजधानी में भी चुनाव है, यानी कि लखनऊ में चुनाव है, अमेठी में चुनाव है, जालौन में चुनाव है। बहुत महत्वपूर्ण है ये पांचवा चरण, सभी पार्टियों के लिए बेहद महत्वपूर्ण है। जानना चाहूंगी किस तरीके के इंतजाम किए गए हैं, क्योंकि हमने कल के मतदान में देखा कई जगह झड़प भी देखने को मिली, साथ ही साथ में कहीं कहीं पूरे पूरे गांव ने चुनाव का बहिष्कार कर दिया। उनका कहना था कि उनके जो विकास कार्य हैं वो रुके हुए हैं, जब तक वो पूरे नहीं होंगे तब तक हम वोट नहीं करेंगे। आपसे जानना चाहूंगी क्या गोंडा में भी इस तरीके की कहीं कोई खबर सामने आई और बूथ पर क्या इंतजाम है?
जी बिल्कुल सौम्य जी, आपको बता दें कि गोंडा जनपद में यहाँ पर जो पैरामिलिट्री फोर्स आई हुई है और तमाम और शासन प्रशासन की ओर से बहुत ही पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। यहाँ पर रोड मार्च करके, फ्लैग मार्च करके और हर थाने के एसओ, जैसे फरसपुर थाना ले लीजिए, वहाँ के प्रदीप शुक्ला जी भी फ्लैग मार्च करते हैं, रोड निकलते हैं। और यहाँ पर जिलाधिकारी नेहा शर्मा जो है वो मीटिंग करा बुलाती हैं और समाज कार्यकर्ता भी या समाज सेवी की जो लोग हैं वो लोग भी आते हैं और नुक्कड़ नाटक करके गांव-गांव में जाकर के उनको जागरूक भी करते हैं। और प्राइवेट स्कूल की बात कर लें तो भी दिशा निर्देश प्राइवेट स्कूल के बच्चे जो है नुक्कड़ नाटक के माध्यम से, स्कूल के माध्यम से चुनाव को लोगों को जागरूक करते हैं और 100% मतदान करने के लिए अपील भी करते हैं।
बिल्कुल, जिस तरीके से हमने देखा कि पहले चरण का जो मतदान रहा वो कई जिलों में बेहद धीमा रहा और पूरे उत्तर प्रदेश में भी बहुत उत्साह भर देने वाला मतदान प्रतिशत नहीं रहा, जिसके बाद अब जो राजनीतिक पदाधिकारी हैं या जो राजनीतिक लोग हैं उन्होंने अपनी कार्यशैली में थोड़ा सा बदलाव करते हुए अपने कार्यकर्ताओं को भी उस बीच जाने की अपील की है कि यानी कि कार्यकर्ता लोगों को घर से निकाल करके उनसे अपील करके वो मतदान केंद्र तक लेकर जाएं। इस तरीके की सभी पार्टियों की तरफ से क्या कुछ तैयारियां हैं?
जी बिल्कुल, आपको बता दें कि एक्चुअली जो है पार्टी के कार्यकर्ता और जितने भी लोग पार्टी के लोग जो भी, चाहे वो इंडिया की बात कर ले, चाहे NDA की बात कर ले, कोई प्रत्याशी या सपा की बात कर ले, बसपा के प्रत्याशी लोग शुरू में जो है ये अपने जो है काफी रैली निकाले थे तो उनके खिलाफ कार्रवाई भी हुई थी, प्रशासन की ओर से मुकदमे भी पंजीकृत किए थे। लेकिन अब इसके बाद जो है एक एक लोग मतलब आदर्श आचार संहिता का उल्लंघन न किया जाए, उसको भी देखते हुए लोग जो है घर घर के उनके कार्यकर्ता जाते हैं और लोगों को जागरूक करते हैं, वोट डालने की भी बात करते हैं। जी
बिल्कुल। महेंद्र, देखिए हमने जैसा कि मैंने अभी सवाल किया था उनसे भी कि बहुत लोगों ने बहिष्कार कर दिया चुनाव का, चाहे वो हाथों में जल लेकर के उन्होंने कहा कि हम वोट नहीं देंगे क्योंकि हमें हमारे सांसद से दिक्कत है, हमारे जो यहाँ पर जनप्रतिनिधि हैं उनसे दिक्कत है, अधिकारियों से दिक्कत है, क्योंकि हमारी समस्याओं का कहीं पे भी सुनवाई नहीं हो रही है। उसके बाद अधिकारियों को घुटने टेकने पड़े, कई जगह उसी वक्त उस कार्य को कराना पड़ा, उसके बाद मतदान किया गांव वालों ने। क्या जालौन में भी इस तरीके की समस्याएं आ सकती हैं? क्या कुछ ऐसी जगहें जहां पे लोग इस बार चुनाव का बहिष्कार करने की तैयारी में हों?
जी सौम्या जी, आपको बता दें कि जालौन जिले में कई बार तो बहिष्कार किया गया, लेकिन फिर भी कोई सुनवाई नहीं हुई है। यहाँ जो बहड़ अचल क्षेत्र है, बहड़ क्षेत्र है, जहाँ लोगों की भारी समस्याएं रहती हैं। जैसे बाढ़ आ जाती है तो नदी के उस पार जो गांव रहते हैं उन्हें आने जाने में बड़ी दिक्कतों का सामना उठाना पड़ता है। वहाँ नाव डालते हैं, स्टीमर डालते हैं, SDRF की टीमें जाती हैं, तब जाके उन्हें कहीं राशन पहुंचाया जाता है।
25-25 दिनों बाढ़ रहती है, इसके बाद उनके पास राशन जो पहुंचता है वो थोड़ा सा पहुंचता है, इसलिए वहां के लोगों के द्वारा सकता है बहिष्कार किया जाए, लेकिन ऐसी कोई सूचना तो नहीं अभी तक आई है कि बहिष्कार किया जाएगा, क्योंकि यहाँ जो रामपुरा थाना क्षेत्र है, जगम्मनपुर चौकी क्षेत्र है, या माधोगढ़ तहसील क्षेत्र है, या कालपी तहसील क्षेत्र है, ये भोगनीपुर से कालपी लगा हुआ है। भोगनीपुर हमारी लोकसभा में भी आता है, गरौठा भी झांसी के पास है, लेकिन ये जो जालौन जिला है, जहाँ जालौन में कालपी है, माधोगढ़ है और ये तहसीलें जो है ये यमुना पट्टी पे आती हैं, तो यहाँ के दर्जनों गांव ऐसे हैं जो बाढ़ से ग्रस्त रहते हैं और बाढ़ के कारण यहाँ की जो समस्याएं हैं वो आए दिन दिखाई देती हैं, जिसके लिए हो सकता है बहिष्कार करें, लेकिन ऐसी कोई जानकारी नहीं मिल पाई अभी तक और ना ऐसा सुनने में आया है। जी सौम्या जी।
बिल्कुल, अगर हम दूसरे चरण की चर्चा कर लें तो दूसरे चरण में भी बेहद महत्वपूर्ण मुकाबले हैं। पहले चरण की 8 सीटों पर हुए चुनाव को लेकर ही नहीं बल्कि 26 अप्रैल को होने वाले दूसरे चरण के मतदान और बाकी चरणों में UP के अलग अलग जिलों में होने वाली वोटिंग को लेकर के भी उम्मीदवारों के दिलों की धड़कनें अब बढ़ चुकी हैं। देखिए, हम देख रहे हैं लगातार, अब तो ये मतदान की बात हो गई, आप लोगों ने बताया कि किस तरीके से आपके जिलों में प्रशासन मुस्तैदी के साथ इस कार्य को कराने में लगा हुआ है। अब थोड़ी सियासी बात कर लें अगर, तो हमने कल देखा कि एक तरफ जब पहले चरण का मतदान जो है वो अपनी समाप्ति की ओर था, अखिलेश यादव ने बड़ा बयान दिया। उन्होंने कहा कि पहला शो ही भाजपा का फ्लॉप रहा, यानी उन्होंने कुल मिलाकर ये कहा कि पहला चरण बीजेपी के लिए कुछ अच्छा साबित नहीं होने वाला है। वहीं पर सीएम योगी आदित्यनाथ ने कहा कि जनता की जो वोटिंग की स्पीड है उससे साफ नजर आ रहा है कि ये वोट किसके पक्ष में पड़ रहा है। उन्होंने साफ कहा कि यहाँ पर बीजेपी जो है पहले चरण में बहुत अच्छा प्रदर्शन कर रही है। हेमंत, आपसे जानना चाहूंगी कि क्या लगता है कि पहले चरण में जो दोनों ही नेता अपनी अपनी पार्टी का दम भर रहे हैं, किसका पलड़ा भारी रहा पहले चरण में?
देखिए, चूंकि वोट देना एक गोपनीय विषय होता है, लेकिन हौसला अफजाई के लिए हर पार्टी का जो नेता है या जो लीडर होता है, जो लीडरशिप होती है, वो ये कहती है कि कहीं पर भी अपने कार्यकर्ताओं को हताश नहीं होने देना है, उनको मोटिवेट करना है।
बिल्कुल।
तो ये मोटिवेशनल है। कोई भी दल होगा वो हमेशा ये कहेगा कि हम सबसे आगे चल रहे हैं। ये वोटर जानता है कि वो किसको वोट कर रहा है, रुख किस तरफ जाएगा, पड़ला किस तरफ जाएगा। तो इस समय ये कहना कहीं से भी न्याय संगत नहीं होगा कि पड़ला किस तरफ जा रहा है, किसकी तरफ वोटिंग हुई है या नहीं हुई है। लेकिन नेता अपना काम बाखूबी कर रहे हैं, वो अपने अपने समर्थकों में उत्साह भर रहे हैं, वो ये नहीं बता रहे हैं कि हम जीत की तरफ अग्रसर है। तो ये एक राजनीति का हिस्सा है, इसमें कहीं पर भी ये कहना भी न्याय संगत कहीं नहीं है कि कौन आगे चल।
ठीक है, विजय तिवारी, देखिए हमने कल कुछ ऐसे वीडियोस देखे जो समाजवादी पार्टी ने अपने हैंडल पर भी डाले थे और कई सोशल मीडिया पर वायरल भी हो रहे हैं, जहां पर कई दिनों से कुछ मुस्लिम महिलाओं को प्रशिक्षण दिया जा रहा था, उनको प्रैक्टिस कराई जा रही थी, क्योंकि कई बार ये आरोप लगते हैं कि बहुत क्रॉस वोटिंग, गलत वोटिंग होती है, बुरखे में महिलाएं आती हैं या कोई भी आता है और गलत वोटिंग करके चला जाता है, इसलिए कुछ मुस्लिम महिलाओं को ही पहले से ही प्रशिक्षित किया गया कि अगर कोई बुरखे में महिला आती है तो आप उसका आईडी कार्ड चेक करेंगी और उसका बुरका हटा करके देखेगी। तो कहीं ना कहीं इसका विरोध भी हुआ, लेकिन उसके बाद इसे सही भी ठहराया गया। क्या इस तरीके का कोई प्रशिक्षण आपके जिले में भी चल रहा है?
जी, बता दें कि अभी तक देवरिया में ऐसी कोई व्यवस्था नहीं है। यहाँ के जो जिला अधिकारी हैं ये कह रहे हैं कि यहाँ देवरिया जनपद में 1 जून को 7वें चरण में मतदान होना है, तो यहाँ जो भी तैयारियां हैं हम बिल्कुल कर लेंगे पूर्ण तरीके से। वहीं जो मतदान करने की प्रक्रिया है ये यहाँ पर 26 अप्रैल के बाद जो भी ट्रेनिंग अधिकारी हैं जो नियुक्त किए हैं पीठासीन अधिकारी, उनको 26 अप्रैल से 15 मई तक ट्रेनिंग दिया जाएगा। उसके बाद से उनको जागरूक करने के लिए स्कूल के जो टीचर हैं और जो छात्र हैं उनको गांव-गांव में भेजा जाए, जो कि वहीं अध्यापक जो हैं वो ग्रामीण इलाकों में घूम करके और ये मतदान करने के लिए कौन सा तरीका सही होता है ये बताएंगे।
बिल्कुल, तो कुल मिलाकर के सारे अधिकारी जो हैं वो इस समय स्पीड मोड पर हैं और पहले चरण का जो मतदान धीमा हुआ है उसको देखते हुए अब तेजी के साथ लोगों के बीच जाकर उनसे अपील कर रहे हैं। अलग अलग पैतरे भी अपनाए जा रहे हैं। लोगों से साफ तौर पर अपील की जा रही है कि अपने घरों से निकल करके अपने मताधिकार का प्रयोग करें, क्योंकि आपका एक वोट देश की तस्वीर को बदलने का काम कर सकता है। आप चारों का हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो ABC news भी लगातार आपसे यही अपील करता है कि आप अपने मताधिकार का प्रयोग जरूर करें। लोकसभा चुनाव है और ये बेहद महत्वपूर्ण चुनाव होते हैं, इसमें आप प्रधानमंत्री का भी चयन करते हैं, इसलिए अपने देश की तस्वीर बदलनी है तो आपको अपने घरों से निकल करके वोट जरूर देना है। इसे छुट्टी महज एक छुट्टी की तरह ना लें, इसे एक बहुत महत्वपूर्ण दिन लें और सबसे पहले यानी कि जलपान करने से पहले मतदान का प्रयोग करें और अपने देश के लिए एक अच्छी सरकार का चुनाव करें। फिलहाल इतना ही, बने रहिएगा ABC news के साथ। नमस्कार।